नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका agri udaan के यूट्यूब चैनल पर। सबसे पहले तो हम आपसे कहना चाहेंगे कि प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना आप। जैसा कि सभी बच्चों ने कहा कि सर ICAR का पेपर आप सॉल्व करवाइए जो भी पुराने सेट होते हैं, तो हम उसी के अकॉर्डिंग आज जो है ICAR का पुराना जो सेट होता है उसको सॉल्व कराएंगे। तो यहाँ पे हम आज आपको सन 2006 का पेपर सॉल्व कराएंगे। तो जो पेपर हम आपको ये सॉल्व करवाएंगे ईयर वाइज ईयर सॉल्व करवाते रहेंगे आपको, जिससे क्या होगा कि अगर सारे सेट आप सॉल्व कर लोगे तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मिल जाएंगे जो agriculture की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। और इस इन सब पेपर को आप जब सॉल्व कर लेंगे तो आपको इससे एक आइडिया मिल जाएगा किस किस तरीके से एग्जाम में प्रश्न आते हैं। और जो बच्चे मान लीजिए ICAR की तैयारी कर रहे हैं या bhu की तैयारी कर रहे हैं या यूपी कैटर या किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, वो लोग इस पेपर को ज़रूर देखें। अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये सिर्फ ICAR के लिए है तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं। यहाँ पे जो क्वेश्चन है आपको bhu या यूपी कैटर या अन्य किसी कृषि एग्जाम में भी मिल जाएंगे। तो आप क्या करेंगे, इन सभी पेपर को अच्छे से हमारे साथ सॉल्व करेंगे और इनसे आपको क्या करना है, जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो बार-बार पूछे जा रहे हैं उनको नोट करके रखना है। और इसके अलावा जो कई बार नहीं पूछे गए हैं, थोड़ा सा अगर इम्पोर्टेंस नहीं रखते हैं तो आप उनको स्किप कर दें, नहीं तो सारे क्वेश्चन आप अच्छे से याद रखेंगे। ठीक है, तो चलिए हम आपको बीच-बीच में गाइड भी करते रहेंगे कैसे क्या तैयारी करनी है, और वीडियो शुरू करते हैं। चलिए आज का पहला क्वेश्चन है, बढ़ते आकार की श्रेणी में विन्यस्त भूमकण हैं। मतलब जो मृदा के कण होते हैं तो उनके कणों के आकार पर कौन सबसे छोटे होते हैं, कौन उसके बाद आते हैं, फिर कौन से बड़े होते हैं, इसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे बढ़ते क्रम में बताना है। तो जो बढ़ता क्रम होता है तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पहला। ठीक है, पहला करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि जो चिकनी मृदा होती है उसके छोटे कण होते हैं, फिर सिल्ट होती है, फिर रेत होते हैं। जब आप मृदा कण का जो आकार होता है उसके अकॉर्डिंग जो क्लासिफिकेशन होता है उसको जब पढ़ेंगे तो वहाँ पे सभी मृदा के कण जो होते हैं उनका आकार आपको पता चल जाएगा। और ज़्यादातर एग्जाम में यहाँ तो ये आकार पूछा गया है और क्ले मृदा का आकार बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि क्ले मृदा का आकार क्या होता है, वो एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। तो आप इनको अच्छे से पढ़ लेंगे, जो आपके पास बुक हो वहाँ से पढ़ लीजिए। अगर कोई समस्या आती है तो आप कमेंट करें, हम इनको करवा देंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, कौन सा समूह सूक्ष्म पोषक तत्वों से संबंधित है। अब यहाँ देखेंगे, यहाँ सूक्ष्म पोषक तत्व की बात कर रहा है, तो यहाँ जो सूक्ष्म पोषक तत्व होंगे वो ये तीसरा ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ पर जिंक, मैग्नीज, फेरस और कॉपर होंगे, ये सूक्ष्म होते हैं। देखिए यहाँ पे हिंदी में सूक्ष्म लिखा है, इसको हम लोग माइक्रो कहेंगे, ठीक है। जो बच्चे हिंदी में प्रॉब्लम हो रही है तो आप याद रखेंगे माइक्रो। एक होता है माइक्रो। माइक्रो में क्या होते हैं, दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं प्राइमरी, एक होते हैं सेकेंडरी। प्राइमरी में आ जाता है एनपीके और सेकेंडरी में आ जाता है कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर। जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप, ये जो ऑप्शन पहला है ये जो होता है वृहद का होता है। हिंदी में अगर हम कहें वृहद पोषक तत्व, तो यहाँ पे प्राथमिक और सेकेंडरी दोनों दे रखे हैं, तो ये तो होना नहीं है, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है सूक्ष्म, सूक्ष्म मतलब माइक्रो, और ये माइक्रो थे, तो माइक्रो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है वो तीसरा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा कथन सत्य है? इसमें से कौन सा ऐसा कथन है जो सत्य है? तो यहाँ पहला कह रहा है फेलिस माइनर एक खरपतवार है, खरपतवार वाद है जो गेहूं की फसल में पाया जाता है। तो यहाँ पे यही करेक्ट आंसर हो जाएगा, बाकी सभी जो है यहाँ पे रॉन्ग हो जाएंगे। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर पहला ही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा आम की प्रजातियों से संबंधित है? मतलब इसमें से कौन सा ऐसा समूह है जो आम की प्रजातियों से संबंध रखता है? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो तीसरा हो जाएगा, अल्फांसो, नीलम और आम्रपाली, ठीक है। बाकी सब में देख लीजिए कोई ना कोई जो वैरायटी होगी एक भिन्न होगी, जैसे अर्जुन ये अलग है, यहाँ पे जैसे नवीन है और ज्योति अलग है, यहाँ पे लंगड़ा रूबी, रूबी पूसा रूबी अलग है, तो ठीक है। लेकिन यहाँ जो आपका आंसर है वो हो जाएगा सा। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस फसल का फल उत्पा कह रहा भारत में किस फसल का फल उत्पादन सबसे अधिक है? सॉरी, फसल उत्पादन पूछ रहा है, यहाँ पे फल नहीं होगा, फसल उत्पादन सबसे अधिक है ये हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये कट जाएगा, फसल का उत्पादन सबसे अधिक है। तो गेहूं, धान, मक्का और सरसों। तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका धान। जो भारत के अंदर सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है वो होता है धान का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गुलाब का प्रवर्धन प्रायः किया जाता है गूटी बांधकर, बीज द्वारा, चश्मा बांधकर या फिर कलम बांधकर। देखिए जो यहाँ पे गुलाब होता है, इसमें अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो सीधा आप ध्यान रखें, इसमें कटिंग होता है। कटिंग मतलब ये हुआ कि सीधा सीधा जो गुलाब की एक ब्रांच होगी उसको काट लेंगे, लगभग वही मान लीजिए 20 से 22 सेंटीमीटर उसकी हाइट पूरी होनी चाहिए। उसको काट करके किसी नए स्थान पे आराम से उसको ट्रांसप्लांट कर दीजिए। तो क्या करते हैं, कटिंग्स लगाते हैं यहाँ, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आंसर जो हो जाएगा चौथा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समतल भू, असमतल भूमि में सिंचाई की सर्वोत्तम विधि, मतलब अगर कोई भूमि आपकी असमतल है, कई मतलब उबड़ खाबड़ है, तो वहाँ पे सबसे अच्छा कौन सा यहाँ विधि होगी सिंचाई की? जल भराव विधि, क्यारी विधि, नाली विधि, फव्वारा विधि। तो यहाँ पे करेक्ट जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फव्वारा विधि, यही होती है असमतल भूमि के लिए, ठीक है, डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है जीन में अचानक परिवर्तन कहलाता है, तो यहाँ पर क्या होगा, सडन चेंजेज ऑफ जीन जो होता है वो म्यूटेशन कहलाता है। अचानक जो है जीन में परिवर्तन जब हो जाता है तो उसे म्यूटेशन कहते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, मक्का, आलू, गेहूँ, मूंग को, को एक खेत में क्रमवार खेती करना उदाहरण किसका है? मध्यवर्ती फसल का, दोहरी फसल का, बहुउद्देशीय फसल का या रिले क्रॉप फसल का, ठीक है। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर आपका है वो हो जाएगा रिले फसल का। अच्छा, ये रिले फसल जो होती है, जैसे रिले दौड़ होती है फोर इंटू हंड्रेड या four, four into two hundred, इस तरीके से रिले दौड़ कराई जाती है। तो उसमें क्या होता है, चार प्लेयर होते हैं और एक एक करके पूरा राउंड लगाते हैं, फिर अगला उसी को तुरंत पकड़ लेता है स्टिक को, वो रन करता है। इसी प्रकार इसमें फसल में भी होता है, एक फसल कट के तैयार होती है, जस्ट तुरंत दूसरी बो दी जाती है, दूसरी के बाद तीसरी, तीसरी के बाद चौथी, मतलब कुल मिलाकर के एक वर्ष में मुख्य रूप से चार फसल ली जाती हैं। तो यहाँ पर देखिए, जैसे मक्का ले ली गई, मक्का के बाद जस्ट आलू, फिर गेहूँ, फिर मूंग, ठीक है, चार फसल हैं, तो वही रिले क्रॉपिंग यहाँ पे हो जाएगा। फिर एनीमोमीटर व विंड वेन किसको नापने में प्रयोग किया जाता है? देखिए, जो एनीमोमीटर होता है वो क्या करता है, हवा का वेग मापता है, और विंड वेन जो होता है हवा की दिशा मापता है। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे जो इसका करेक्ट आंसर हो रहा है वो हो रहा है पहला, ठीक है। देखिए वायु की गति एनीमो दिशा, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला, बाकी सभी रॉन्ग होंगे। फिर है मृदा नमी को मापने वाले यंत्रों के नाम हैं। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन जैसे है बैरोमीटर व टेंसियोमीटर, दूसरा है टेंसियोमीटर व न्यूट्रॉन प्रोब। तो यहाँ पे जो मृदा की नमी नापने वाले यंत्र होते हैं वो चार तरीके से तक होते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बी होगा, टेंसियोमीटर और न्यूट्रॉन प्रोब, ठीक है। और भी एक दो होते हैं, तो अगर समस्या होती है आपको तो हमें कमेंट करना, बता देंगे आपको। अगला है कौन सा समूह नाइट्रोजन स्थिरीकरण में संलग्न है, मतलब कौन सा ऐसा इसमें से समूह है जो नाइट्रोजन को स्थित करता है, वातावरण के नाइट्रोजन को। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा बा वाला आंसर हो जाएगा इसमें से सेकेंड नंबर का, राइजोबियम, एजेटोबैक्टर और शैवाल। बाकी किसी न किसी में कुछ ना कुछ जरूर रंग दे रखा है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा बा। फिर सोडियम बेंजोएट का प्रयोग कर, होता है कीटनाशी के रूप में, खरपतवारनाशी के रूप में, परिरक्षक के रूप में और कवकनाशी के रूप में। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा परिरक्षक के रूप में। जो सोडियम बेंजोएट होता है वो परिरक्षक के रूप में यूज किया जाता है, ठीक है। और एक होता है पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड, ठीक है, तो केएमएस उसको बोलते हैं, वो भी जो होता है परिरक्षक के रूप में यूज किया जाता है। ये सब्जियों में ज़्यादा यूज किया जाता है, वो फलों में भी यूज कर लिया जाता है। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन। फिर है मिल्क फीवर किसकी कमी के कारण हो जाता है? तो जो मिल्क फीवर होता है वो हो जाता है कैल्शियम की कमी के कारण, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा चौथा, कैल्शियम की कमी के कारण। अगला क्वेश्चन है, क्षारीय मृदा का सुधार किसके प्रयोग से किया जा सकता है? देखिए एक बात हम आपको कहना चाहेंगे सबसे पहले कि जितने भी बच्चे इस वीडियो को पूरी अच्छी तरीके से देख रहे हैं वो लोग एक काम और कर लें कि जो भी यहाँ पे क्वेश्चन इम्पॉर्टेंट हैं आप सारे वीडियोस को अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। और एक काम और कर लेना, इन सभी वीडियो मतलब जो भी हम आपको ये बना रहे हैं वीडियो दिखा रहे हैं आपको, अगर इनकी पीडीएफ आपको चाहिए तो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक Telegram का लिंक दे देंगे, तो आप लोग Telegram चैनल पे भी जुड़ जाइए। तो वहाँ से आप जैसे पीडीएफ है, पीडीएफ को अच्छी तरीके से रीड करके आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आंसर मैच करके आप अच्छा सा एक नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। और इन नोट्स में आपको क्या करना है, जो एक बार क्वेश्चन हो जाता है उसको बार बार रिपीट करके नहीं लिखना है, आपको अच्छे से पढ़ते रहना है और याद करते रहना है, तभी तो आपको पता रहेगा कौन सा क्वेश्चन हमने कर लिया है कौन सा नहीं किया है। सारे क्वेश्चन आप लिख करके अच्छे से रख लीजिए, तो हमें नहीं लगता कि इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी, आपका एग्जाम इन्हीं क्वेश्चनों से क्रैक हो जाएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन था क्षारीय मृदा का सुधार कैसे करते हैं, तो जो क्षारीय मृदा होती है उसके लिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा जिप्सम हो जाएगा, बा ऑप्शन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, पूसा क्रांति किसकी प्रजाति है? टमाटर, आलू, बैंगन, गाजर। तो यहाँ जो पूसा क्रांति प्रजाति है ये होती है बैंगन से संबंधित, ठीक है। यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा बैंगन। फिर है बुआई की किस विधि में प्रति इकाई कम बीज की आवश्यकता होती है? इसमें से कौन सी ऐसी बुआई की विधि है जिसके द्वारा बीज कम लगेगा? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बा हो जाएगा, डिबलर द्वारा हो जाएगा, ठीक है। फिर है बर्ड फ्लू, ये एक जो चिड़िया होती हैं उनके द्वारा जो है एक रोग होता है जिसका नाम दिया गया बर्ड फ्लू। तो ये किसके द्वारा होता है? जीवाणु, विषाणु, सूत्रकृमियों द्वारा या फिर कवक द्वारा? तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बर्ड फ्लू जो होगा वो विषाणु द्वारा होता है, बा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि मृदा पीएच होता है। देखिए जो मृदा पीएच होता है वो क्या होता है? हाइड्रोजन पावर जो होती है उसकी ऋणात्मक लॉगरिथम जो होती है उसी को बोलते हैं मृदा का पीएच, ठीक है। हाइड्रोजन आयन की ऋणात्मक लॉगरिथम को क्या बोलते हैं? पीएच बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ जो है जैसे लाग ब्रैकेट के अंदर एच प्लस है, यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला। लेकिन ये जो होता है वो होता है लाग वन अपान एच होता है, ठीक है। क्या होता है? लॉग वन अपान एच होता है। करेक्ट जो होता है log one upon H plus होता है, ठीक है। जब हम इस एच को ऊपर ले जाएंगे तो ये माइनस में आ जाएगा, तभी बोलते हैं कि जो लाग होता है, ठीक है, सॉरी पीएच जो होता है ये हाइड्रोजन पावर की क्या होती है, ऋणात्मक लॉगरिथम होती है। तो यही हाइड्रोजन माइनस में जाएंगे जब ऊपर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे यही मेन होता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ पे करेक्ट आंसर पहला हो जाएगा। चलिए अगला है, कोलेस्ट्रम जो खीस जिसको बोलते हैं किसका स्रोत होता है? प्रतिरक्षी का, मृदुरेचक भोजन का, अधिक प्रोटीन का, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे जो खीस होती है वो सभी चीज़ के लिए होती है, प्रोटीन का भी अच्छा स्रोत होती है, प्रतिरक्षा भी प्रदान करती है और भोजन को भी अच्छा पचाने का कार्य करती है, ठीक है। तो यहाँ डी आंसर हो जाएगा। फिर सरसों की फसल की बीज दर क्या है? जो सरसों होता है उसकी बीज दर होती है चार से लेकर के छः किलोग्राम प्रति हेक्टेयर लगती है, तो यहाँ करेक्ट आंसर बा हो जाएगा। फिर अगला है, किससे छुटकारा पाने के लिए क्रम हरण किया जाता है? ठीक है, तो यहाँ क्रम हरण जो होता है वो क्या होता है, आंतरिक परजीवियों के लिए होता है, ठीक है। यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। तो ये जो अगला क्वेश्चन है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ स्थित है? देखिए अनुसंधान अनुसंधान परिषद की बात कर रहा है तो यहाँ ICAR की बात कर रहा है, ठीक है, ICAR की बात कर रहा है तो ICAR जो है वो नई दिल्ली में है, ठीक है। तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। अगला है, हिम शीतित वीर्य को किसमें परिरक्षित रखते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि जो हिम शीतित वीर्य होता है उसको कहाँ पे सुरक्षित रखते हैं। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर रहेगा तरल नाइट्रोजन, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर आनुवांशिकी के जनक कौन है? जो आनुवांशिकी होता है उसके जनक कौन है? जो आनुवांशिकी के जनक होते हैं वो होते हैं मेंडल, ठीक, करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? तीसरा यहाँ पे। फिर अगला क्वेश्चन है, वारालक्ष्मी व एच फोर, मतलब वारालक्ष्मी और हाइब्रिड चार जो प्रजाति है किसकी है? तो यहाँ पे वारालक्ष्मी और हाइब्रिड चार जो है कपास की प्रजाति है, और ये जो हाइब्रिड चार है इसकी कभी कभार यूँ भी पूछ देते हैं जो कपास की हाइब्रिड चार या संकर प्रजाति इसकी खोज किसने की थी? तो सी टी पटेल ने की थी। आप उसको भी ध्यान रखेंगे इसके साथ में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बकरी की नस्लें हैं। तो यहाँ पे पहला है सिरोही, जमुनापारी, मारवाड़ी, जमुनापारी, मुर्री, व्हाइट लेघान, ठीक है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सिरोही, जमुनापारी और मारवाड़ी ही करेक्ट आंसर हो जाएगा अकॉर्डिंग टू ऑप्शन, ठीक है।
और यहाँ पे और भी एक दो ऑप्शन हैं तो उनसे कोई मतलब नहीं है, ठीक है, ये रॉन्ग है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे वाइट लेघान जो होती है वो मुर्गी की होती है, नीलम बरबरी और हरियाणा हरियाणा अलग गाय की होती है। फिर है ओटाई प्रतिशत किससे संबंधित है? जो ओटाई परसेंटेज होता है वो कपास में होता है, ठीक है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा कपास। फिर सरसों की फसल में किस खरपतवारनाशी का प्रयोग किया जाता है? आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जो एट्राजीन है, सीमाजीन है और टू फोर डी है, तो ये जो एट्राजीन और सीमाजीन और टू फोर डी हैं, ये जो होते हैं एट्राजीन और सीमाजीन मक्का जैसे होता है वो उनके खेत में मक्का ज्वार बाजरा में किया जाता है। टू फोर डी जो चौड़ी पत्ती वाले होते हैं जैसे गेहूं में, ठीक है, बथुआ के लिए किया जाता है। बचता क्या आपका फ्लूक्लोरालिन। तो आपका जो करेक्ट आंसर है यहाँ पे फ्लूक्लोरालिन हो जाएगा, यही सरसों में यूज करते हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं जिनको आपको सेंस लगा के निकालना रहता है। आपको अगर एक दो ऑप्शन उसमें आ रहे हैं तो बाकी आप उनको अगर सेंस लगाएंगे अच्छे से तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट करके आप आंसर अच्छे से निकाल ले जाएंगे। कभी भी एग्जाम में अगर आप फंसते हैं, आपको अगर क्वेश्चन का आंसर आ रहा है और अच्छा स्कोर नहीं कर पाए हैं या थोड़ा सा फंस रहा है, तो आप इस तरीके से भी आप क्वेश्चन को कर सकते हैं। फिर है जीरो टिलेज का तात्पर्य है ट्रैक्टर द्वारा कर्षण, कोई कर्षण नहीं, गहरी जुताई, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे कोई कर्षण नहीं होगा, मतलब जीरो टिलेज का मतलब होता है शून्य भू परिष्करण, ठीक है। तो जिसमें भू, भू परिष्करण क्रियाएं ना की जाए, मतलब बिना जुताई के ही ऐसे सामान्य तरीके से बीज बो दिया जाए, कोई जुताई ना की जाए, तो वही होता है जीरो टिलेज। तो यहाँ बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बहुचयन किस पर आधारित है? जीन प्रारूप, ठीक है, गुण प्रारूप, संकर ओज या अनुवांशिक अग्रता, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गुण प्रारूप, सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अगुणित पौधे किसके द्वारा प्राप्त किए जाते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जो अगुणित पौधे होते हैं वो पराग कोश संवर्धन द्वारा तैयार किए जाते हैं। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। फिर अगला है नाभिक बीज हो, नाभिकीय बीज होता है। जो नाभिक बीज होते हैं मतलब बीज कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के। एक नाभिक बीज होता है, एक ब्रीडर होता है, एक फाउंडेशन बीज होता है, फिर एक रजिस्टर्ड बीज होता है, फिर सर्टिफाइड बीज होता है। जो नाभिक होता है ये प्रयोगशालाएं जो होती हैं वहीं पे तैयार किया जाता है, तो इसकी जो शुद्धता होती है हंड्रेड परसेंट शुद्ध होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला, ठीक है। फिर अगला है अर्धसूत्रण किसके लिए जिम्मेदार होता है? जो अर्धसूत्रण होता है वो किसके लिए जिम्मेदार होता है? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है ये पहला ही हो जाएगा, ठीक है। गुणसूत्रों की संख्या को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक अपरिवर्तित रखने के लिए, यही करेक्ट आंसर होगा इसका। फिर है यदि रोग प्रतिरोध का निर्माण केवल एक प्रधान जीव द्वारा किया जाता है तो इसे अन्य किस्म में आंतरित करने की सर्वाधिक समुचित विधि है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा प्रतीत संकरण विधि, मतलब ऑप्शन सेकंड। ठीक है, प्रतीत संकरण विधि। फिर कौन सा संगम समयुग्मता का समावेश करता है? ठीक है, तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा स्वनिषेचन हो जाएगा। ठीक है, देखिए आपको क्या कहना है, जब जो बच्चे ICAR की तैयारी कर रहे हैं वो लोग क्या करेंगे कि जनरल क्वेश्चन तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, इसके अलावा जो जेनेटिक्स होता है, जेनेटिक्स एक शब्द रह मतलब सब्जेक्ट रहता है, तो आप वहाँ से आप जेनेटिक्स के अच्छे से क्वेश्चन पढ़ लेंगे और बायोलॉजी जो होती है उसको भी अच्छे से पढ़ लेंगे। कुछ क्वेश्चन बायोलॉजी से रिलेटेड और जेनेटिक्स से रिलेटेड आते रहते हैं, तो आप उनको भी agriculture के साथ साथ अच्छे से पढ़ लें। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कोशिका विभाजन के किस चरण में गुणसूत्र पोल की ओर जाते हैं? जब कोशिका विभाजन होता है तो गुणसूत्र पोल की ओर किसमें जाते हैं? तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा टीलोफेज, तब चौथा ऑप्शन करेक्ट इसका हो जाएगा। ठीक है, फिर है प्रथम पीढ़ी संतत संकर कहते हैं, मतलब जो प्रथम पीढ़ी संतति होती है उसको क्या कहते हैं? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा एफ वन पौधे। ठीक है, बा करेक्ट इसका आंसर हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, फसलों में अत्यधिक उर्वरक के प्रयोग से भूजल प्रदूषित होता है और किसकी सांद्रता बढ़ती है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा नाइट्रेट। ठीक है, नाइट्रेट की सांद्रता बढ़ती है जब भूजल प्रदूषित होता है। अगला क्वेश्चन है, सेहू तथा टुंडू एक बीमारी है। देखिए सेहू और जो टुंडू बीमारी होती है ये गेहूं से संबंधित होती है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा गेहूं। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन है, उस फसल का नाम बताएं जिन जिसका उपयोग दाल एवं तेल दोनों के लिए होता है। तो दाल और तेल दोनों का जो उपयोग होता है वो सोयाबीन है, उसके लिए किया जाता है। फिर गुणसूत्र का संबंध किससे होता है? श्वसन, स्वांगीकरण जिसको बोलते हैं एसिमिलेशन, ठीक है, वृद्धि, अनुवांशिक गुण का संचरण। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा अनुवांशिक गुण का संचरण। ठीक है, ये हो जाएगा चौथा ऑप्शन। फिर है डीएनए के कौन से दो रज्जुक हाइड्रोजन बांडों द्वारा जुड़े होते हैं? तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो पहला हो जाएगा एडेनिन, थायमिन और ग्वानिन, साइटोसिन, ये आपस में जुड़े रहते हैं, करेक्ट आंसर पहला हो जाएगा। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन है, सिनेप्सिस किस अवस्था के दौरान होता है? ठीक है, सिनेप्सिस किस अवस्था के दौरान होता है? तो इसके ऑप्शन इधर देखेंगे, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैक्टिन या डिप्लोटीन। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डिप्लोटीन, चौथा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर अगला है रिचार्थ संकरण से तात्पर्य है एक संकर और निम्नलिखित में से एक के बीच संकरण। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा अप्रभावी रिसेसिव जन्म, ठीक है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर है प्रबल प्रभावी संदमक, ठीक है, जिसको बोलते हैं एपिस्टेटिक डोमिनेट इनहिबिटर जीन जिस इसका रेशियो रहता है नौ अनुपात तीन अनुपात तीन एक के अनुपात को नीचे दिए गए अनुसार रूपांतरित करती है। तो यहाँ जो मतलब रूपांतरण किसमें होता है ये पूछ रहा है, तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा बा, ठीक है, मतलब नौ अनुपात छः अनुपात एक में। फिर अगला क्वेश्चन है, एक अथवा अधिक गुणसूत्र जोड़ने या निकालने को क्या कहते हैं? यूप्लॉइडी, एन्यूप्लॉइडी, पॉलीप्लॉइडी, हेटेरोप्लॉइडी, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एन्यूप्लॉइडी, ठीक है, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। फिर है काल्विसिन निम्नलिखित में से व्यक्तिकरण मतलब इंटरफियर करता है किसके D DNA replication, chromosome condensation, ठीक है। फिर है स्पिंडल एलिमेंट्स का ऑर्गेनाइजेशन एवं ओरिएंटेशन, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा डीएनए रेप्लिकेशन, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है माइटोसिस के फलस्वरूप किसी पदार्थ पादप से प्राप्त संतति को क्या कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा प्योर लाइन, ठीक है। यहाँ क्या कहते हैं, प्योर लाइन। आपको क्या कहना है, ICAR के बच्चे जो भी ICAR की तैयारी कर रहे हैं वो लोग क्या करेंगे, जेनेटिक्स एक सब्जेक्ट होता है उसको थोड़ा सा पढ़ लेंगे अच्छी तरीके से, तो ये जो क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं ये आप आसानी से इनको कर पाएंगे, ठीक है। तो जेनेटिक्स आपके लिए पढ़ना बहुत ज़रूरी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, फसल चक्र की कृषि पद्धति में मृदा से सॉरी मृदा के नाइट्रोजन अंश में वृद्धि करने के लिए लक्षित जीव है एजेटोबैक्टर, राइजोबियम, नाइट्रोसोमोनास या स्पाइरुलाइना। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राइजोबियम। जो राइजोबियम होता है ये नाइट्रोजन अंश को काफ़ी वृद्धि करता है, ठीक है। फिर है कृषि क्रियाओं में तवादान हैरो, जो तवादान होता है ना, हैरो का उपयोग किसके लिए किया जाता है? गीली जुताई, पछाई, मिट्टी भुरभुरी कहना, भूमि समतल कहना, ठीक है। तो जो हैरो होता है उसका प्रयोग काहे के लिए करते हैं हम लोग?
हैरो का प्रयोग करते हैं हम लोग मिट्टी को भुरभुरी करने के लिए। बिल्कुल जब देखो हैरो से जुताई हो जाती है तो मिट्टी क्या होती है, बिल्कुल भुरभुरी हो जाती है, बिल्कुल भूसा जैसी हो जाती है, बिल्कुल छोटी छोटी कणों में हो जाती है। फिर अगला है कर्षण किस्म के कंबाइन हार्वेस्टर में निम्नलिखित विशिष्ट पहचान होती है। शक्तिशाली गहाई ड्रम, जुड़ा हुआ भूसा संग्राहक, पहिया का ना होना, इंजन का ना होना। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शक्तिशाली गहाई ड्रम, पहला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, भारतीय किसानों द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले सर्वाधिक सामान्य आकार का ट्रैक्टर क्या होता है? तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बा, ठीक है। फिर अगला, भारत की केंद्र सरकार में केंद्रीय कृषि मंत्री कौन है? तो ये दोस्तों जो क्वेश्चन है ये जब पेपर हुआ है ये सन 2006 के आसपास, ठीक है, उस समय के जो कृषि मंत्री थे वो शरद पवार थे, ठीक है, तो उस समय का ये पूछा गया तो उसके अकॉर्डिंग शरद पवार ही होंगे। फिर एट्राजीन है, जो एट्राजीन होता है वो एक खरपतवार नाशी होता है, करेक्ट आंसर बी इसका हो जाएगा, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन जो है वो है टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है? तो यहाँ जो टमाटर का लाल रंग होता है वो लाइकोपिन के कारण होता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। फिर अगला क्वेश्चन है, गेहूं की प्रजातियां हैं, इसमें से कौन सा ऐसा समूह है जिसमें गेहूं की प्रजातियां हैं? सोनालिका व पूसा रूबी, तो पूसा रूबी नहीं होगी यहाँ पे, गोल्डन एकड़ व आर आर इक्कीस भी नहीं होगी, एच डी तेईस उनतीस व सोनालिका यही हो जाएगी, ठीक, एच डी तेईस उनतीस व सोनालिका, यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी स्नोबॉल सिक्सटीन व एच डी बाईस इक्यासी ये नहीं होंगी, ठीक है, तो यहाँ पे बी सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन, गेहूं की फसल के लिए पंक्ति से पंक्ति की उचित दूरी क्या होती है? जो गेहूं होता है उसके लिए जो पंक्ति से पंक्ति की दूरी होती है वो बाईस सी एम एग्जैक्ट मानी जाती है, इक्कीस बाईस, ठीक है। तो यहाँ एक अब मान लीजिए बाईस सी एम जब मानी जाती है तो एग्जैक्ट बिल्कुल होती है लगभग, तो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, बा हो जाएगा, ठीक है, अठारह से तेईस सेंटीमीटर, करेक्ट आंसर यही होगा। फिर डाई अमोनियम फास्फेट किसका स्रोत होता है? जो डी ए पी होती है उसमें जो है फास्फोरस और नाइट्रोजन पाई जाती है और पोटेशियम नहीं पाई जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे फास्फोरस व नाइट्रोजन, ठीक, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। अब फास्फोरस इसमें जो होती है छियालीस परसेंट होती है डीएपी में, नाइट्रोजन जो होती है वो अट्ठारह परसेंट होती है। फिर अगला क्वेश्चन है, गौवंश की दुक्काजी नस्ल कौन सी है? अब इस क्वेश्चन को देखिए, ध्यान से देखिए, जो क्वेश्चन है यहाँ पे पूछ रहा है गौवंश की दुकाजी नस्ल। अब यहाँ पे देख पा रहे हैं जो हरियाणा और थारपारकर होती हैं ये ऑलरेडी दोनों ही होती हैं, ठीक है, हरियाणा और थारपारकर ये दोनों दुकाजी होती हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमको लगता है रॉन्ग हो गया है, ठीक है।
तो वैसे सही तो यहाँ पे दोनों हो जाएंगी, ठीक है, लेकिन आप अगर अकॉर्डिंग टू ऑप्शन होता तो हरियाणा कर देते, ज़्यादा बेस्ट रहता, लेकिन यहाँ पे दोनों होगा, ठीक है। करेक्ट आंसर आप दोनों याद रखेंगे, हरियाणा और थारपारकर दोनों ही द्विकाची होती हैं, ठीक। तो आज के ये ICAR का जो सन 2006 का पेपर था वो था। हम आपको इसी प्रकार से ईयर बाई ईयर आपको सारे प्रैक्टिस सेट सॉल्व करवा देंगे। और जो बच्चे ICAR या bhu, UP cater या किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इसमें से जो क्वेश्चन आपको बहुत ही महत्वपूर्ण लगते हैं, वैसे तो सभी महत्वपूर्ण है, पूछे गए क्वेश्चन हैं, लेकिन फिर भी क्या होता है पेपर का स्टैंडर्ड हमेशा एक जैसा नहीं रहता है, हमेशा कुछ ना कुछ चेंजेज होते रहते हैं। जब आप देख पा रहे कि इधर जब नज़दीक थोड़ा आ जाएंगे 18 19 20 के पेपर, वो जो मेन होंगे उन्हीं के अकॉर्डिंग आपका जो वहाँ पे पेपर आएगा उसी तरीके से आएगा, ठीक है। तो अभी आप देख रहे हैं कि हर ईयर के हम आपको करा देंगे, तो आप परेशान नहीं होना, वीडियो को अच्छे से रेगुलर देखते रहना और सारे क्वेश्चन सॉल्व करते रहना। देख कोशिश ये करना कि पहले जैसे क्वेश्चन देख रहे हो तो आप उस वीडियो को पुश करो और उसका आंसर अपने आप से दो, फिर देखो हम क्या बता रहे हैं आपको, ठीक है। तो ऐसे सॉल्व करोगे ज़्यादा अच्छा रहेगा। और जो क्वेश्चन आपको नहीं आता तुरंत उसको अपने नोट में नोट करते जाओ, ठीक है, नोटबुक में अच्छे से उसको नोट करते रहो, और जो आता है उसको स्किप कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो चलिए, अगर आपका आपको वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।